हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। जैसा कि आपको पता है कि शाम को छः बजे कक्षा नौ की NCERT गणित होती है, तो उसी क्रम में हम उपलब्ध हैं लेकर के आपकी क्लास। बच्चों, बहुत से लोग जुड़े हैं जिनके कमेंट आ रहे हैं, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, लेकिन पहले पढ़ाई बाद में बातचीत, ठीक है। एक्सरसाइज 13.2 में टोटल 11 क्वेश्चन है, क्या मैं सही बोल रहा हूँ? NCERT बुक वाले जल्दी कमेंट करके बताओ। कुल 11 क्वेश्चन है ना, जिसमें से मैं 8 से 9 क्वेश्चन बता दूंगा, 2 से 3 क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क होगा। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने कहता है कि ऊंचाई 14 यानी 14 सेंटीमीटर वाले एक लंब वृत्तीय बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल 88 सेंटीमीटर स्क्वायर है, यानी आपको सी एस ए दिया है, कर्व सरफेस एरिया दिया है, तो बेलन के आधार का व्यास यानी डायमीटर आपको फाइंड करना है। बेलन क्या है, कैसे है, आइए मैं आपको इधर एक फिगर बना के दिखा देता हूँ। साइड में देखिए यहाँ फिगर, ये क्या है, बेलन है। बेलन जिसको इंग्लिश में सिलेंडर बोला जाता है। इसकी हाइट 44 दी गई है बाबू, यानी ये आपकी जो हाइट है वो कितना है, 44 है। ये कितना है, 44 सेंटीमीटर है। सेंटीमीटर में कह रहा है ना, क्यों? हाँ, आगे अब देखो इसमें जो जो दिया है पहले लिख लो। लिखो भाई यहाँ पे सब फटाफट दिया है। गिवन, गिवन क्या क्या गिवन है, एच दिया है इसमें 44 सेंटीमीटर, ओके नो डाउट। आपको सी एस ए दिया है यानी कर्व सरफेस एरिया इसमें दिया है 88 सेंटीमीटर का स्क्वायर, एंड इसमें डी इक्वल टू आर, ये डी इक्वल टू आर मैं काहे को बोल रहा हूँ अभी आगे आपको पता चलेगा, आगे बढ़ते चलिए। ठीक है, ओके। अब देखिए एक्चुअली जो फार्मूला होता है, यहाँ पे नीचे लिखिए, चूंकि कर्व सरफेस एरिया बराबर, या फिर ऐसे लिख लीजिए तो, तो, तो आप जानते हो ना C S A, curve surface area ना, चूंकि पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, इंग्लिश में लिख लेंगे आप शॉर्टकट में, C S A equal to pi R H, ये मैं आपको बहुत अच्छे से बताया हूँ, जानते हो ना। तो ये आपको 88 दिया है, क्यों भैया दिया है ना, टू इंटू पाई का मान twenty two upon seven into R. यहाँ से हमें आर की ही वैल्यू फाइंड करनी है क्योंकि हमें आर पता नहीं है। हम्म, समझ रहे हो, आर मिल जाएगा तो फिर व्यास मिल जाएगा। चलो आर इंटू एच, एच का वैल्यू 44। अब देखिए एच का मान तो मैंने 44 रख दिया, लेकिन इसमें ध्यान दो यार, ये 44 दिया है कि 14 दिया है, सॉरी एक मिनट देखो तो क्वेश्चन में देखो स्क्रीन पर 14 सेंटीमीटर दिया है ना, 1 4 14 दिया है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। आ जाओ इधर आ जाओ। ये बबुआ कितना दिया है, 1 4 14 दिया है, तो इसे 1 4 14 कर लो, इसे 1 4 14 कर लो और आसान हो जाएगा, ठीक है। ये 7 से कट जाएगा, 7 दूना 14, तो आपका 88 इसको गुणा करोगे तो 44 टू जाइए 88 इंटू आर, यानी हम कह सकते हैं कि आर की वैल्यू कितना आ गया? वन आ गया। यहाँ से किसी को कोई डाउट नहीं। आपसे डायमीटर पूछा गया था ना, बेलन के आधार का व्यास पूछा गया था। भाई सिंपल है सिंपल है रे बाबा, निकाल लेना। हम्म हो जाएगा ना? हाँ हो जाएगा ना, यही पूछा था। यहाँ पे आप निकाल लो फिर। डी इक्वल टू आर होता है तो आर का मान एक है तो डी का मान आ जाएगा टू सेंटीमीटर। बस ये आंसर आ गया। किसी को कोई डाउट नहीं ना? लिख लीजिए जल्दी से, कुछ भी कहना है कमेंट करके बताइए फट से। तो आपका ये क्वेश्चन हो गया बेटा। अगला सेकंड क्वेश्चन स्क्रीन पर है, बहुत जल्दी ध्यान दीजिए। जो बच्चे इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें बहुत जल्दी ले लें, वीडियो को रोक के पुश करके फट से आगे बढ़ रहे हैं। दूसरा क्वेश्चन पढ़िए ध्यान से स्क्रीन पर। कह रहा धातु की एक चादर से एक मीटर ऊंची और 140 सेंटीमीटर के आधार वाली बंद बेलना का टंकी बनाई जानी है। इस कार्य में कितने वर्ग मीटर चादर की आवश्यकता होगी? क्वेश्चन सेकंड देख रहे हो, समझ में आ रहा है ना? हाँ चलिए इसका फिगर बनाते हैं एकदम सेम टू सेम ऐसे। फिगर देखिए ऊपर आपको दिख रहा है सेकंड क्वेश्चन का। ऐसे कुछ एक क्या करना है, टंकी बनाना है जो एक मीटर ऊंची है और 140 सेंटीमीटर व्यास वाली है, ठीक है, 0.7 मीटर चौड़ी है, यानी ऊंची थोड़ी सी ज़्यादा है बस, और चौड़ाई भी लगभग उसी के एवरेज में है, तो ऐसे बना दिया गया, ठीक है। आइए इसको थोड़ा और सुंदर कर दीजिए, सुंदर आकार बना दीजिए, टंकी ही है तो। इसकी ऊंचाई दिया है बाबू आपको, कितना दिया है, वन मीटर, और इसका जो व्यास है वो जीरो पॉइंट सात मीटर होगा ना। अच्छा तो कुछ बोल रहा है ना, यानी ये कुल मिला के 140 है सेंटीमीटर में टोटल। ओके, जो इसमें दिया है लिख लीजिए, लिखिए हाइट, क्वेश्चन सेकंड है, लिखिए दिया है given H equal one metre, okay यही तो दिया है। डी इक्वल दिया है बबुआ आपको 140 सेंटीमीटर इक्वल 0.7 मीटर। ध्यान रखना सब कुछ मीटर में दिया है तो मान आप मीटर में रखोगे, और मीटर में चेंज करना आपको आना चाहिए, नौ में पहुंचे हो, नहीं आएगा तो कमेंट करके बता देना। हम्म और क्या दिया है, आर बराबर दिया है क्या? अगर नहीं दिया तो ऐसे कर लेना, ठीक है, डी अपान टू। यहाँ पे ध्यान दो, एक मिनट भाई, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे ये तो वन पॉइंट फोर जीरो मीटर हो जाएगा, ये ऐसे नहीं कन्वर्ट होगा भाई, सौ से भाग करोगे ना आप इसे।
इतना मीटर हो जाएगा, लेकिन अभी आपको फिलहाल कुछ करना है नहीं, यहाँ पे इसको चेंज करना है। One forty upon two equal ये सत्तर सेंटीमीटर आएगा, इक्वल जीरो पॉइंट सात मीटर, ये ठीक है, ये आपका आ रहा गया। अब देखिए हमें टोटल कह रहा है कि कितने वर्ग मीटर की चादर की आवश्यकता होगी, यानी इस टंकी को बनाने में टोटल कितनी चादर लगेंगे, हम कह सकते हैं टोटल सरफेस एरिया निकालेंगे, संपूर्ण पृष्ठ निकालेंगे इस टंकिया का, बस वही आंसर है। आपने पढ़ा है, लिख लीजिए टंकी का संपूर्ण पृष्ठ बराबर, शॉर्टकट में इंग्लिश मीडियम वाले लिख लें T S A equal two pi R into H plus R, यही होता है ना, यही होता है ना, लिख लीजिए two pi R into H plus R. तो टू इंटू पाई का मान बाईस बटा सात इंटू आर, आर का वैल्यू बाबू कितना आया है जीरो पॉइंट सात आया मीटर में, इंटू एच का मान वन है और आर का मान जीरो पॉइंट सात है। ध्यान देना ये कट जाएगा, जीरो पॉइंट वन आएगा, ये forty four into zero point one into one point ये भी सेवन आएगा। समझ में आ रहा है ना? देखो इसका गुणा करोगे सत्रह चौका अड़सठ के आठ हासिल आया, छः सत्रह चौका अड़सठ, दो सत्तर, ये छिहत्तर, क्यों सही जा रहा है, चौहत्तर आएगा यार। हम्म सत्रह चौका अड़सठ और अड़सठ में छः जोड़ोगे तो चौहत्तर आएगा। वन वन टू डिजिट पे यहाँ पॉइंट हो जाएगा, सेवन पॉइंट फोर एट मीटर का स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड यहाँ पे खत्म हुआ। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखिए ध्यान से, ध्यान दीजिएगा। थर्टीन पॉइंट टू एक्सरसाइज, जिसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिएगा और ध्यान से देखिएगा, एंड तक देखिएगा। देखिए इसमें क्या कह रहा है, कह रहा है संलग्न चित्र में धातु का एक पाइप है जो कि 77 सेंटीमीटर लंबा है, जैसे कि मैंने पाइप बना दिया है, ठीक है, ध्यान दीजिए और समझ लीजिए। आगे क्या कहता है, इसके एक अनुप्रस्थ काट का आंतरिक व्यास 4 सेंटीमीटर और बाहरी व्यास 4.4 सेंटीमीटर है। अभी मैं दोनों का मतलब आपको समझाता हूँ, इसमें आंतरिक व्यास और बाहरी व्यास का क्या मतलब है, ठीक है। जैसे कोई पाइप है, कोई वस्तु है तो उसकी कुछ मोटाई होती है, है ना। अगर उसको अंदर अंदर में नापोगे तो मोटाई अलग होगी, बाहर से नापोगे तो कुछ अलग होगी। जैसे मैं इसे समझाने की कोशिश करूं तो थोड़ा रुकना, दिखा रहा हूं। देखिए मेरे पास में एक पाइप है, लेकिन ये काफ़ी बड़ी है, फिर भी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, लग ना जाए कहीं ये। ये दिख रहा है आपको पाइप, दिखी ना? इसमें आप एक चीज़ नज़र थोड़ा सा लगाइए, आप मुझे देख पा रहे हो क्या? देखो एक मिनट, दिख रहा है? आप मुझे देख पा रहे हैं इसमें? हाँ, तो इसमें समझिए मैं बताना क्या चाहता हूँ आपको। ये मैंने कोना दिखाया इसलिए, इसमें थोड़ा समझिए कि जो ये पाइप का अगर ये टोटल नापोगे ऊपर से नीचे ऐसे, तो इसकी कुछ दूसरी मोटाई आएगी। लेकिन जितना आपको ब्लैक दिख रहा है अंदर में, ये होल वाला अंदर वाला जगह, इसका थोड़ा अलग आएगा, कुछ एम एम का अंतर आएगा। क्यों? आ, क्योंकि ये जो इसकी बाहरी परत है ना, इसकी भी कुछ अपनी मोटाई है। तो इस मोटाई की वजह से क्या होगा, उसकी आंतरिक और बाहरी दोनों सीमाएं अलग अलग होंगी। आ, वो मैं आपको डिटेल में अभी बताता हूँ। इधर साइड में देखिए, अगर मैं समझाने की कोशिश करूं आपको एक दूसरे एग्जांपल से, आ, इधर साइड में देखो एक बॉटल है, ये भी एक पाइप मान लो आप। इसमें देखो इसका मुंह है ना ये, अगर हम ऐसे इसको नापें जैसे ऊपर से देख रहा जहां मेरा हाथ चल रहा है, तो इसकी मोटाई कुछ और होगी। लेकिन ये जहां से पानी गिरता है इसके अंदर अंदर का अगर आप नापोगे तो मोटाई कुछ अलग होगी। ऐसा क्यों होगा? आ, क्योंकि भाई ये जो बना हुआ बॉटल किसी चीज से, ये तो थर्मो स्टील होता है जिसमें कॉपर और स्टील दोनों मिला के बनता है, कुछ भी है, ये एक धातु है, तो उसकी भी अपनी एक मोटाई है। मान लो ये 0.5 mm ही क्यों ना है, तो टोटल अगर एग्जांपल के लिए मान लो ये 3 mm नीचे बीच में है अगर, हाँ वैसे तो ज़्यादा है फिलहाल, 2 सेंटीमीटर होगा मान लो कम से कम, तो आधा mm कम से कम ये इसका परत है बाहरी, समझ में आया ना? तो बस वही अंतर इसमें बीच में दिया गया है पाइप में। इसे आप समझ गए? तो इसे मैं आपको थोड़ा फिगर में समझा देता हूँ। देखिए अब इसमें आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा, अलग अलग दिख रहा है ना, समझिए, इसमें समझने की कोशिश करिए। देखो बच्चा लोग, ये क्या है, कह रहा है इसका आंतरिक व्यास 4 सेंटीमीटर है और बाहरी व्यास 4.4 है। तो आंतरिक व्यास का मतलब ये है बाबू आपका, ये कितना है, 4 है। इसे मैं बाहरी यहाँ दूर से दिखा देता हूँ खींच के, ठीक है, ये 4 है। और बाहरी व्यास का मतलब जो बड़ा वाला, यानी अगर हम बात करें आ, ये यहाँ तक पूरा पूरा, भाई पूरा पूरा, ठीक है, और ये इतना ले लो इसे, चलो छोटा सा अंतर समझने के लिए। हाँ नहीं तो एक काम करो, ऊपर आप बाहरी व्यास ले लो, ये 4.4 है, नीचे मैं आपको आंतरिक दिखा देता हूँ क्योंकि एक ही में चल नहीं पा रहा है ये। चलो ऊपर बाहरी व्यास हो गया, ये आंतरिक व्यास सिर्फ इतना अंदर वाली पाइप में ही, ये 4 सेंटीमीटर है, ठीक है, बात पक्की समझ में आया ना? आंतरिक व्यास और बाहरी व्यास का मतलब समझे? हम्म, तो त्रिज्या भी आप निकाल लोगे भाई, सिंपल है। आंतरिक त्रिज्या की अगर बात करें यहाँ पर, तो इसे मैं मिटा देता हूँ, समझाने के लिए लिखा था, आप समझ गए होंगे। आंतरिक त्रिज्या यहीं से होगी, तो ये 4 था तो ये 2 सेंटीमीटर होगी, क्योंकि हमें व्यास का कोई काम भी नहीं लगने वाला, सिर्फ त्रिज्या का ही मतलब है। हाँ, ये बाहरी त्रिज्या कितनी होगी जो टोटल लेगी, कितना होगा भैया, ये 2.2 होगा ना बाबू, यहीं तक ना, ये कितना होगा 2.2, चूंकि हमें इसी का काम भी है, वास्तव में व्यास का कोई काम भी नहीं लगने वाला है। हम्म, याद रहे जो बाहरी होगा उसमें ये भी पूरा कवर होगा, ये आंतरिक में सिर्फ यहीं अंदर तक ही रहेगा। और क्या कह रहा है?
पाइप की जो लंबाई है सेवेंटी सेवन है, ये सेवेंटी सेवन है। अभी क्वेश्चन हटा दूंगा तो ये दिखेगा अच्छे से, ठीक है। ये टोटल कितना है, सेवेंटी सेवन है। बहुत आसान है, सिंपल है, निकाल लो, इसमें कुछ करना ही नहीं है, बहुत ज़्यादा कोई बड़ी कहानी नहीं है। लिखिए, दिया है, क्वेश्चन हटाओ भाई, दिया है एच इक्वल, भाई जो जो दिया लिख लो बाबू फटाफट। हाइट सेवेंटी सेवन, आ, इसमें दो रेडियस दी गई है, अगर ध्यान दो, एक कैपिटल आर मान लो, एक स्मॉल are मान लो। हाँ, तो अगर हम स्मॉल are आंतरिक वाला मान लें तो टू सेंटीमीटर है, कैपिटल आर बाह्य वाला मान लें तो टू पॉइंट टू सेंटीमीटर है। और क्या दिया है इसमें, कुछ और दिया है का? नहीं ना, मैंने डायरेक्टली लिख दिया क्योंकि इसी का काम लगेगा, बाकी आप चाहो तो डी लिखो, स्मॉल डी कैपिटल डी, तो कोई मतलब है नहीं क्योंकि हमें काम तो आर का लगने वाला है। हम्म? तो पूछा क्या है, कह रहा था कि इस पाइप का कुल टोटल क्षेत्रफल, ऐसे कुछ पूछा है। देखो पहला इसमें दो पार्ट है, पहला आंतरिक वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, बाहरी वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो आंतरिक का मतलब पहले पाइप के सिर्फ अंदर वाला, जिसमें आपको टू सेंटीमीटर का ये रेडियस दिया है, पहले ये निकालोगे सिर्फ, ये ये ये, ठीक है, ये जो मैंने लाइन खींचा ना बाबू, आइए समझ रहे हो कि नहीं, पहले अंदर वाला निकालोगे फिर बाहरी वाला, फिर दोनों जोड़ दोगे। तो लिख लो फटाफट, लिखो आंतरिक भाग का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, या फिर इंग्लिश में लिखोगे inner curve surface area equal, inner curve surface area equal, shortcut में इसे आई सी एस ए लिखेंगे, ठीक है, inner curve surface area equal, formula लगा दो two pi R H, two into pi का मान बाईस बटा सात, आर का मान इनर वाले का टू है, एच का मान सेवेंटी सेवन है, काट दोगे इलेवन आ जाएगा, ये आपका कितना हो जाएगा, मल्टीपल कर लो चाचा, कर लो ना, चार हो जाएगा, बाईस का गुणा करोगे अठासी हो जाएगा, ये नौ सौ अड़सठ हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, नो डाउट। लिख लीजिए, आपका पहला पार्ट हो गया, फर्स्ट पार्ट हो गया, चाहे तो यहाँ पे फर्स्ट पार्ट डाल दो। अब सेकंड पार्ट पे आगे बढ़ते हैं। वाई के लिए अंतर कुछ नहीं है, सिर्फ रेडियस का अंतर है बस, आंतरिक वाले का दो सेंटीमीटर है, बाह्य वाले का टू पॉइंट टू है, इतना अंतर है बस। जल्दी इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं सेकंड पार्ट बताता हूँ, बहुत जल्दी करो। हो गया डन, चलो भाई सेकंड पार्ट। सेकंड में लिखिए बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, या फिर लिखिए outer curve surface area equal, outer curve surface area equal O C S A equal, इसमें भी आपका फार्मूला वही रहेगा, बस आर कैपिटल में हो जाएगा। तो two into twenty two upon seven, R का मान टू पॉइंट टू हो जाएगा और ये सेवेंटी सेवन, ये आपका कट जाएगा, इलेवन आएगा। देखो बाबू ये सब ठीक है? कोई दिक्कत इसमें नहीं ना? मल्टीपल कर लोगे? बाईस दूना चौवालीस और ये ग्यारह का गुणा करोगे, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह दूना बाईस दो चौबीस, वन डिजिट पे पॉइंट लगेगा ना। एनी डाउट? नहीं ना? एक हज़ार चौसठ लगभग आएगा ये सेंटीमीटर का स्क्वायर। ये आपका हो गया आउटर, बाहरी, यानी ये टोटल जो मोटा वाला भाग था, ठीक है। इसमें थर्ड पार्ट भी पूछ रहा है, बहुत आसान है ये। कह रहा है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या है, टोटल फाइनल, तो दोनों जोड़ देंगे, ठीक है, दोनों जोड़ेंगे, इसके साथ इसमें एक चीज और करेंगे, वो क्या है, दो रिंग का भी क्षेत्रफल जोड़ेंगे, यानी एक प्रकार से बात करें तो दो <clears throat> वृत्त का भी क्षेत्रफल आप जोड़ोगे। अ, <clears throat> क्योंकि इसमें देखो एक छोटा अंदर वाले का एक वृत्त बन रहा है, एक बाहर वाले का, अगर कुल फाइनल निकालोगे तो उसको भी जोड़ा जाएगा। तो लिखिए, तीसरे में लिखिए total total curve surface area, sorry total surface area लिख लो, टीएसए, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर, हिंदी में लिखिए पाइप के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर, या फिर पाइप का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, पाइप का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, नीचे लिखो। देखिए छात्रों, इसमें आपको थोड़ा सा समझना है। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस बाहरी पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस दो रिंग का क्षेत्रफल, ठीक है, जो ऊपर साइड बन रही है उनको समझो थोड़ा सा रिंग का मैटर क्या है। आ, देखिए वास्तव में ऊपर ऐसे दो आकृति बन रही है, बोलो बन रही कि नहीं, जहां से ये पाइप शुरू होती है, ये इसका एक आंतरिक भाग हो गया, ये इसका एक बाहरी भाग हो गया। बोलो कोई पाइप है, अभी जैसे मैंने आपको दिखाया था उसमें ऐसा दो चीज दिखता है ना, ये पाइप की मोटाई हो गई, ये क्या है, पाइप की मोटाई है। अब मैं आपको जो पाइप दिखाया बहुत पतली थी इसलिए आपको नहीं समझ में आया, लेकिन ये क्या है, पाइप की मोटाई है, समझ पा रहे हो ना। तो देखो बाबू आप समझो, <clears throat> इसमें जो हम निकालने जा रहे हैं, अगर वृत्त का क्षेत्रफल वाला आप सूत्र जानते होगे तो पाई आर स्क्वायर ऐसा कुछ सुने हो, हाँ, अर्धवृत्त वृत्त पढ़े हो ना, वृत्त भी पढ़े हो, तो ये क्या था, पाई आर स्क्वायर, ये आपको पता है। और इसमें चूंकि दो है भाई, दो रिंग है ना, एक अंदर वाली एक बाहर वाली, तो ये टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। टू इंटू पाई का मान बाईस बटा सात, यहाँ पर मैटर है कि आर क्या होगा। देखो <clears throat> वास्तव में भैया जो बाहर वाले ये लाइन आप देख रहे हो रिंग, ये बाहर वाली, इसका टोटल जो व्यास है वो 4.4 है, यानी इसका मान 2.2 था बाहरी वाले के लिए रेडियस ना, और अंदर वाले के लिए रेडियस दो था। तो अगर हमें ये इतना निकालना हो, सिर्फ इतना मोटाई वाला भाग, इतना जहां मेरा पेन चल रहा है इतना, सिर्फ इतना, तो क्या करोगे पता है, 2.2 से आप ये दो वाला घटाओगे।
इसमें घटाओगे कैसे, एक चीज़ और भी ध्यान देना है, घटाना तो है लेकिन थोड़ा सा समझ के। साथियों चूंकि हमें यहाँ पर आर का स्क्वायर निकालना है ना, और जो भी मान है वो सभी स्क्वायर में ही होंगे इस हिसाब से, तो इन्हें हम ऐसा लिखेंगे 2.2 का होल स्क्वायर माइनस ये 2 का स्क्वायर, समझ रहे हो ना। इस वाले एरिया को और इस वाले एरिया को इस तरह से कुछ घटाएंगे जुगाड़ से, तो ये बनेगा 2.2 का होल स्क्वायर माइनस 2 का होल स्क्वायर, समझ गए ना। तो ये क्या बनेगा फाइनल में, इसको हटा दीजिए क्वेश्चन को स्क्रीन से, तो आपको क्लियर हो जाएगा कि क्या होने वाला है। देखो बाबू ये आपका हो जाएगा 44 अपॉन सेवन इंटू ये A minus B A plus B, सूत्र जानते हो ना, पढ़े हो। तो बेटा ये आपका ए प्लस बी में 4.2 हो जाएगा और ए माइनस बी में 0.2 हो जाएगा, समझ में आया ना। तो 0.84 हो जाएगा फाइनल में ये। तो 44 फोर इंटू zero point eight four upon seven, ये हल करना तो आप जानते हो, इतना तो आप समझदार हो, कक्षा 9 में पहुंचे हो, नहीं आता तो बता देना मुझे। इसका फाइनल में मल्टीपल कर लो आप, गुणा करोगे छत्तीस दशमलव नौ छः आएगा। कितना आएगा, छत्तीस दशमलव नौ छः आएगा upon seven equal five point two eight आएगा। कितना आएगा बाबू, फाइव पॉइंट टू एट। भाग करके देख लो, गुणा करके बताना, ठीक है। अब टोटल सरफेस एरिया जो है उसको निकाल लोगे, सारा मान रख लो फटाफट। चलो आओ, ये कितना आया था, नौ सौ अड़सठ आया था भाई, ऐसे कुछ आया था ना। ये आया था कितना, एक हजार चौसठ पॉइंट एट फोर, एट जीरो आया था, फोर नहीं, ये आया था ना। और ये कितना आया था टूरिंग वाला, अभी अभी आया है फाइव पॉइंट टू एट, है ना। अब क्या करोगे, कर लो फटाफट जो भी करना है, अब दिक्कत क्या है भाई, कर डालो जल्दी से। देखो अब करना क्या है, सुनो, इन सबको जोड़ लेना है। इन सबको आप जोड़ोगे तो दो हजार अड़तीस समथिंग आएगा। जोड़ के देखो, दो हजार अड़तीस पॉइंट ये जीरो एट ऐसे कुछ आएगा, करके देख लो, ठीक है। सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये ध्यान रहे ये जीरो है और ये दशमलव है। कोई डाउट है तो बताओ। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हुआ। एनी डाउट? नहीं। बढ़ते हैं फोर नंबर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, इसे हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर पे ध्यान दीजिए, क्या कह रहा है क्वेश्चन, ध्यान दीजिए क्या कहता है बच्चों, बहुत ही प्यार से देखना है। कह रहा है कि एक रोलर का व्यास 84 सेंटीमीटर है और लंबाई 120 सेंटीमीटर है। एक खेल के मैदान को एक बार समतल करने के लिए 500 चक्कर लगाने पड़ते हैं। खेल के मैदान का वर्ग मीटर में क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। इसको इंग्लिश में सुन लीजिए, जो यूपी बोर्ड के अलावा बच्चे हैं CBSE दिल्ली बोर्ड वाले। The diameter of a roller is 84 centimetre. The diameter of a roller is 84 centimetre and its length is 120 centimetre.
It take 500 complete revolution to move once over to level a playground. Find the area of the playground in metre square. बहुत ही सिंपल था रोल रोल ओवर ये क्या है देखे हो कि नहीं? दिखा देता हूँ। आजकल तो बुलडोजर बड़ा फेवरेट है, कुछ ऐसे होता है। देखिए इसकी शक्ल देख लीजिए, यही क्या है, वो रोलर है जिसके बारे में बात हो रही है। ये क्या कर रहा है, एक खेल के मैदान को समतल कर रहा है। ठीक है, ध्यान दीजिए, इसके पहिया वहिया कितने मोटे मोटे हैं, कितने बड़े बड़े खतरनाक हैं, दिख रहा है ना आपको, बहुत मोटे मोटे खतरनाक पहिया हैं इसके। तो ये क्या करते हैं, उबड़ खाबड़ जमीन को समतल करते हैं, जिधर से जाते हैं एकदम चपाचट करते चले जाते हैं। तो इनकी कहानी क्या है, एक बार अगर क्वेश्चन आप दोबारा से पढ़ोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर कौन सा था, फोर नंबर ना, देख लो। कह रहा है कि इसका जो व्यास है 84 सेंटीमीटर है और लंबाई 120 सेंटीमीटर है। एक खेल के मैदान को एक बार समतल करने के लिए 500 चक्कर लगाता है तो होता है। ठीक है, बहुत सिंपल है, लिख लो, लिखो भाई फटाफट लिखो। आप लोग क्या लिखोगे, जो जो इसमें दिया है कुछ लिखो। आ, रोलर बना दिया जाए क्या? ये क्वेश्चन जो पीछे साइड में है इसको मिटाइए, पहले बना हुआ है। इस वाले क्वेश्चन का मैंने फिगर बना दिया। देखिए रोलर की जो बात हो रही थी, जो मैंने अभी दिखाया था, उसमें सिर्फ पहिए से मतलब है, ठीक है, ओनली पहिए से मतलब है, आपको पहिए के अलावा और किसी चीज से मतलब उसमें नहीं है। तो जब आप सड़क इससे समतल करेंगे तो सिर्फ पहिया ही तो चलेगा जमीन, मतलब जो समतल करेगा ना, उसकी गाड़ी का ऊपर क्या बनावट है, कैसा आदमी बैठा है, कैसा कपड़ा पहना है, इससे कोई मतलब नहीं। जो नीचे पहिया चलेगा वही उसी से मतलब है। तो मैंने इस पहिए को यहाँ पे बना दिया है, आप इसे देख पा रहे हो ना। इसमें क्या कह रहा है, क्वेश्चन आपको क्लियर है, जो जो दिया है लिख लीजिए। लिखिए दिया है, यहाँ पे लिखिए गिवन, या इंग्लिश वाले लिखेंगे गिवन, हिंदी वाले लिखेंगे दिया है। देखो बाबू इसमें कह रहा है कि इसकी हाइट सबसे पहले 120 है, 120 मीटर है। इसका जो व्यास है यानी डी जो है वो 84 सेंटीमीटर में दिया है। यहां से आप आर बोल सकते हो सिंपल में, इसका आधा हो जाएगा 42 सेंटीमीटर, ये रेडियस हो जाएगा। इसको चुप्पे से लिख लो ब्रैकेट में, क्योंकि ये आ, डी का आधा होता है। और भी कुछ दिया है, आ, मुझे नहीं लगता और कुछ इसमें काम का दिया है, नहीं ना। तो कह रहा है कि मैदान का पूरा क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। कह रहा है इसे आ, खेल के मैदान को एक बार समतल करने के लिए 500 चक्कर लगाने पड़ते हैं, तो मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो पहले हम जो ये दिया है ना, इसके माध्यम से इसका कर्व सरफेस एरिया निकाल लेंगे, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, और जितना आ जाएगा उसी हिसाब से फिर आगे होगा। ठीक है, तो लिखिए रोलर का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल या C S A of roller, C S A curve surface area, ये आप सबको पता है, बहुत बचपन से पढ़ते आए हो, टू पाई आर एच। तो टू इंटू पाई, पाई की value twenty two upon seven into R का वैल्यू बेटा five forty two and H one twenty centimetre. लेकिन यहाँ पे आप ध्यान दोगे कुछ, क्या जितने भी मान रखे गए हैं वो सारे सेंटीमीटर में ही रखे गए हैं और 120 सेंटीमीटर में दिया गया है, ये भी जो एच दिया है, हाँ ये भी सेंटीमीटर में ही है। हल कर लीजिए, सात छंग बयालीस, अब कुछ कटना है नहीं, गुणा करना है, बाईस दूना चौवालीस, ये बारह छंग बहत्तर, यानी सात सौ बीस आ जाएगा बेटा। तो ये फोर्टी फोर को आपको सात सौ बीस से क्या करना है, गुणा करना है। गुणा करोगे मुझे लग रहा है कि पंद्रह सौ चौरासी कितना आएगा भाई, करके देखो, इकतीस हजार छह सौ अस्सी आएगा ना लगभग। मल्टीपल करना आपको आता है, नहीं आता तो बता देना। ये सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा बेटा, क्योंकि सभी सेंटीमीटर में दिए गए थे जितनी राशियां थी। ये क्या आया, अभी इस पहिए का रोलर का C S A curve surface area या वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल आया। अब क्या करेंगे, ये एक बार इस पहिए द्वारा एक बार जो चक्कर लगाएगा तो इतना एरिया वो करेगा कवर, ठीक है। तो ये 500 बार चक्कर लगाता है तो पूरा मैदान समतल हो जाता है। तो चाचा अगर एक बार में इकतीस हजार छह सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर कवर कर रहा है तो 500 बार में निकाल लो पहले, नीचे लिखो 500 चक्कर लगाने में कवर क्षेत्रफल बराबर 500 चक्कर लगाने में कवर क्षेत्रफल बराबर, लिख लीजिए मैं लिखूंगा नहीं, 500 चक्कर लगाने में कवर क्षेत्रफल बराबर क्या लिखोगे भैया, हो 500 से इसको गुणा कर दोगे बाबू, तो 500 से इकतीस हजार छह सौ अस्सी को गुणा करोगे। अब इसमें तीन जीरो आप उतार लीजिए, क्वेश्चन नहीं दिख रहा है तो मैं ये स्क्रीन से हटा के आपको दिखा दूंगा, जो आपको दिखना चाहिए वो दिखेगा। तीन जीरो उतार लिया, पांच से गुणा कर दो, पांच अट्ठे चालीस हासिल चार, पांच छह तीस चार चौंतीस हासिल तीन, पांच एक कम पांच तीन आठ और पांच तीन पंद्रह, पंद्रह सौ चौरासी साथ में चार ठी जीरो मुफ्त में आ गया। ये सेंटीमीटर का स्क्वायर, यानी वो 500 चक्कर लगा रहा रोलर तो कुल इतना एरिया को क्या कर रहा है, समतल कर रहा है। लेकिन ये सेंटीमीटर में है, जो क्वेश्चन में कह रहा है वो मीटर में मैदान का एरिया पूछा है। इसे गिन लो क्या है, इकाई इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, एक करोड़ अट्ठावन लाख चालीस हजार, एक करोड़ अट्ठावन लाख चालीस हजार सेंटीमीटर का स्क्वायर वो कवर कर रहा है। इसे क्या करना, मीटर में बदलना है, लिख लो चाहे, चूंकि हमें मीटर में ज्ञात करना है इसलिए आ, लिखो यहाँ पे, चाहे लिख लो।
मैदान का कुल क्षेत्रफल मीटर में बराबर, मैदान का कुल क्षेत्रफल मीटर में बराबर, ये पंद्रह चौरासी चार बार ज़ीरो आप लिख करके क्या करोगे, सौ से गुणा करोगे ना? नहीं। देखो बाबू, अगर सेंटीमीटर से मीटर में जाना है, छोटे से बड़े में जाना है तो हमेशा भाग करते हैं। चूँकि ये सेंटीमीटर स्क्वायर में है, इसलिए हम इसे अकेले सौ से भाग नहीं करेंगे, सौ का स्क्वायर से भाग करेंगे, क्योंकि राशि जो है वो सेंटीमीटर स्क्वायर में ऑलरेडी दी गई है। अगर सिर्फ़ सेंटीमीटर में होती तो हम सौ से भाग करते, ठीक है? तो सिंपल सा है, इसका आंसर आ गया पंद्रह सौ चौरासी मीटर का स्क्वायर आंसर आया, क्योंकि ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, ये दो ज़ीरो, ये दो ज़ीरो कट गया, है ना, कितना आसान। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर फोर डन हो गया। जल्दी लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगले क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। बहुत जल्दी करिए, नेक्स्ट। चलो भाई, खिसक चलो, खिसक चलो, कमेंट के चक्कर में ना पड़ो। पांचवा क्वेश्चन देख लीजिए, स्क्रीन पर है, क्या कह रहा है? एक बेलनाकार स्तंभ का व्यास 50 सेंटीमीटर है और ऊंचाई 3.5 मीटर है। बारह दशमलव पाँच ज़ीरो प्रति बारह दशमलव पाँच ज़ीरो रुपया प्रति वर्ग मीटर की दर से इस स्तंभ के वक्र पृष्ठ पर पेंट कराने का व्यय ज्ञात कीजिए। जैसे आप तक सब पढ़ाया हूँ वैसे ये भी ये सिंपल में कर लेना, ठीक है, ये होमवर्क रहेगा। छठा नंबर देखिए, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है, क्या कहता है, ध्यान दीजिए। कह रहा है कि एक लंबवृत्तीय बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 44 मीटर है, यदि बेलन के आधार की त्रिज्या 0.7 मीटर है तो इसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। इंग्लिश में भी पढ़ देता हूं, सुन लीजिए, सुनिए इंग्लिश में। Curve surface area of a right circular cylinder is 4.4 metre, if the radius of the base of the cylinder is 0.7 metre, find the height. Okay, इसको ज्ञात करना है, ठीक है। इसको ज्ञात करने के पहले आप ध्यान दीजिए, 25 जून से आपकी नाइन्थ और टेंथ की सारी क्लासें pvrstudy के चैनल नंबर तीन पर चलेंगी, जिसका लोगो और नाम आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। ये नाम अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। याद रहे 25 जून 2022 से नाइन्थ और टेंथ की सारी क्लास इसी चैनल पे चलेगी, तो आप इसे आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, तुरंत कर लीजिए जा करके। अगर कोई समस्या आती तो नंबर है, उस पर संपर्क करिएगा। छठवें का SOLUTION देखिए आगे। चलिए छठवां नंबर क्वेश्चन हल करते हैं। बच्चों देखिए, इंग्लिश में पढ़ते समय क्वेश्चन नंबर पाँच स्क्रीन पर आ गया था, उसके लिए आप बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं रहिएगा। हम्म क्वेश्चन नंबर छठवां हम लोग हल करते हैं। हिंदी वाले समझ ही गए थे, इंग्लिश वाले भी समझ गए। तो देखो बेटा, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। बेलन की बात कर रहा है, यानी सिलेंडर ये मैंने बना दिया। कह रहा था इसकी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 44 मीटर है, तो मतलब इसमें सी एस ए दिया है, कर्व सरफेस एरिया दिया है, एंड आधार की त्रिज्या मीन्स इसका रेडियस भी दिया है बाबू, इतना दिया है। कितना है ये? 0.7 मीटर, समझ रहे हो ना।
फाइंड द हाइट, यानी इसकी हमें ये चीज ज्ञात करना है, मीन्स द हाइट हमें फाइंड करना है। ठीक है, बात क्लियर हो रही है। आ, सबसे पहले हम लिखते हैं गिवन, मीन्स जो दिया गया है, हिंदी में लिखेंगे दिया है, इंग्लिश वाले लिखेंगे गिवन। ओके, तो लिख लो बबुआ यहाँ पर दिया है, क्या क्या दिया इसमें लिखो। आ, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, ये दिया है, लिखो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, हम शॉर्टकट में लिख देंगे सी एस ए। हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल 44 मीटर। रेडियस दिया है, हिंदी वाले लिख लेंगे त्रिज्या और इंग्लिश वाले लिख लेंगे रेडियस। ओके, ये दिया है भैया 0.7 मीटर। एच हमें फाइंड करना है, बहुत ही आसान है। लिखिए, वास्तव में जो सी एस ए होता है वो क्या होता है, यहाँ पे नीचे हल SOLUTION लिख के लिख लेंगे। वास्तव में जो कर्व सरफेस एरिया होता है यानी सी एस ए सिलेंडर का, वो टू पाई आर एच होता है, ये सबको पता है। तो देखो भैया, इसमें आसान बात ये है कि हमें ये इतना दिया है 44 और टू इंटू पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान zero point seven into H का मान हमें दिया है नहीं। बात पक्की, मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत है। अब सात से आप इसे काटोगे 0.1 आएगा, दो का एक में गुणा करोगे दो ही हो जाएगा, कुल मिलाकर के ये चौवालीस बनेगा ना। हाँ, तो बाबू देखो भैया समझो, ये आपका 44 हो जाएगा और इसमें एक अंक पर दशमलव है, तो क्या ये दशमलव में आ जाएगा क्या? जरा सोच के बताओ मुझे तो। हम्म, आएगा ना। एक चीज और देखो, आ, इसका जो सी एस ए दिया है वो क्या दिया, मीटर में दिया है, वो भी मीटर में दिया है ना, त्रिज्या दोनों मीटर में है, वो तो सब दिया है। बच्चों एक चीज ध्यान दीजिए, आपके बुक में बाबू ये 44 नहीं दिया होगा, 4.4 मीटर दिया होगा ये चीज। ये देखो ध्यान से, 4.4 दिया होगा। ये क्वेश्चन टाइपिंग में इन्होंने, हमारे टाइपिंग मास्टर ने मिस्टेक किया है, तो ये भैया 4.4 है बाबू, ठीक है, ये 4.4 है, यहाँ पर पॉइंट है याद रखना बीच में। ओके, इसका मल्टीपल करोगे तो 44 और 44 का 0.1 में मल्टीपल करोगे इंटू एच, भाई वन डिजिट पे पॉइंट हो जाएगा। ये 44 इसके जैसे लिख लो, एक जैसे अच्छा रहेगा, नहीं तो अलग अलग तरीका कंफ्यूजन आएगा। तो 4.4 इसका इसमें गुणा हो जाएगा, तो ये 4.4 ये भी हो जाएगा, इधर आएगा भाग में हो जाएगा 4.4 इक्वल एच, भाई ये आप डिवाइड हो जाएंगे, इक्वल है 1 इक्वल एच, आप कह सकते हो एच इक्वल 1 है ना, 1 कितना मीटर, यानी हाइट कितना आ गई 1 मीटर हो गया। ये भी क्वेश्चन डन हो गया, छठा खत्म हो गया। स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी से।
चलिए अगले सातवां नंबर क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। दस और ग्यारह दो क्वेश्चन और होगा, उसके बाद ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में मैं आपको दिखाऊंगा। हिंदी में आपको दिख रहा है पढ़ लीजिए, इंग्लिश में मैं पढ़ के सुना दे रहा हूं। हिंदी वाला आप पढ़ लीजिए, स्क्रीन पर आपको बड़ा बड़ा दिख रहा है। क्वेश्चन है, in the given figure you see the frame of a lamp shade, मतलब दिए गए चित्र में आप एक लैंप सेट देख रहे हैं। It is to be covered with a decorative cloth, मतलब एक सजावटी कपड़े से कवर किया जाना है, ठीक है। कह रहा था frame has a base diameter of 20 centimetre and height of 30 centimetre. A margin of 2.5 centimetre is to be given for cloth is required for covering the lamp shade. मतलब समझो कुल मिला के कह क्या रहा है। आ, हिंदी में तो आप पढ़ ही रहे हो। ये देखो एक लैंप शेड है, ऐसे कुछ है, हम्म, कह रहा है इसे एक कपड़े से ढकना है, ठीक है। मान लो मैंने एक कपड़ा लिया और इस कपड़े से क्या किया, इसको कवर किया, लेकिन ये मत सोचो कि इसको ऊपर से ऐसे बढ़ा देना है, नहीं, इसको ऊपर से नहीं बढ़ाना, इसको ऐसे ढकना है, ऐसे। ये देख रहे हो व्हाइट कपड़ा भी है, व्हाइट ये भी, इसलिए आपको थोड़ा कम मजा आ रही होगी। आ, एक मिनट रुको, मैं कुछ दूसरा दिखाता हूं। देखो ये अब थोड़ा अंतर आपको समझ में आएगा, ये व्हाइट है, ये अलग है। इसको क्या करना है, इसे ढकना है बाबू, समझो यहाँ पे। तो ऐसे क्या करेंगे, इसको ढकेंगे, तो ये देखो ढक तो गया चारों तरफ से, लेकिन ऊपर साइड अभी खुला है, हा? और इसी तरह से नीचे भी खुला होगा। वैसे कपड़ा काफी बड़ा है इसलिए नीचे नहीं खुला, लेकिन नीचे भी इस तरह से ही खुला है, मतलब बगल बगल ही ढका है। तो क्या करना है, हमें नीचे भी ढक देना है, किधर, नीचे साइड का और ऊपर का भी। तो कह रहा है इसको ढकने के लिए ढाई ढाई सेंटीमीटर का अतिरिक्त कपड़ा भी छोड़ा जाना है। फिर लैंप सेट को ढकने के लिए कुल कितना कपड़ा लगेगा, इसमें दिया है कि आधार का जो फ्रेम है 20 सेंटीमीटर है और इसकी जो ऊंचाई है वो 30 सेंटीमीटर है। आधार का फ्रेम मतलब ये, ये 20 सेंटीमीटर है, ये 20 सेंटीमीटर है और ये जो है वो 30 सेंटीमीटर है। देखो बहुत ही सिंपल है बाबू, क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, कहने की पढ़ने की कोई बात नहीं है। हाँ पढ़ लोगे ना, देखो सुनो फिर, बहुत ही सिंपल है। देखो करना क्या है, समझो, लिखिए दिया है, फटाफट लिखो, दिया है, गिवन, जो जो दिया है यहां पे लिख लीजिए, दिया है। आ, देखो डी दिया है बाबू 20 सेंटीमीटर, यहां से हम कह सकते हैं कि आर 10 सेंटीमीटर दिया है, इसमें कुछ करना है नहीं भाई, डी का आधा हो जाएगा। हाइट दी गई है आपको, क्या दिया है भैया, हाइट दिया गया 30 सेंटीमीटर, लेकिन ये हाइट रियल वाली नहीं है, वास्तव में रियल वाली काहे को नहीं है, देखो मैं बताता हूं।
आ, ये क्वेश्चन मैं हटा रहा हूँ, ध्यान देना। देखो बाबू यहाँ पे समझो, ये लैंप कुछ इस तरह से है जो मैं अभी दिखाया था, कुछ वैसे वो भी था, ऐसे है ना, समझना। तो ये तो आपका क्या है, थर्टी है, ये आपका थर्टी है ना। लेकिन कह रहा था क्वेश्चन में कि ढाई ढाई सेंटीमीटर अतिरिक्त कपड़ा छोड़ा जाना है। अभी क्वेश्चन दिखाऊँगा, सुन लेना। वो ढाई सेंटीमीटर यहाँ है कहीं, इधर साइड इधर साइड, जो इसको ढकेगा, इधर भी ढाई सेंटीमीटर, तभी तो पूरा ढकेगा, नहीं तो ये बगल बगल ढक जाएगा, इधर ही ढकेगा ही नहीं। जैसे अभी मैं दिखाया था ऊपर से नहीं ढक रहा था। तो इस तरह से जब टोटल हाइट निकालोगे बबुआ तो ये थर्टी फाइव हो जाएगी, याद रखना, क्योंकि ढाई इधर बढ़ रहा, ढाई इधर बढ़ रहा, पांच बढ़ जाएगा ना, तो टोटल रियल में जो हाइट होगी वो क्या होगी, हाइट क्या होगी टोटल रियल में, ये थर्टी प्लस फाइव सेंटीमीटर, इसे डीटीएल में लिख लो, समझ में आएगा, जिससे कि इक्वल थर्टी फाइव सेंटीमीटर, ये रियल में हाइट है। ठीक है, बात पक्की, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को, नहीं ना। अब क्या करना है, हाँ इसमें एक चीज आप लिख सकते हो सिंपल में, यम मतलब मार्जिन 2.5 सेंटीमीटर। जो हिंदी वाले हैं, हिंदी वाले भी एच आई जे एम ही लिखते हैं, वो लोग हिंदी में इसको नहीं लिखेंगे, लिखेंगे तो इसको इंग्लिश में ना। तो मैं हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में बता रहा हूं, एक बार फिर से सुन लो। कह रहा नीचे मोड़ने के लिए दोनों ओर ढाई सेंटीमीटर अतिरिक्त कपड़ा भी छोड़ा जाना है। देख लो, पढ़ लो, मोड़ने के लिए अतिरिक्त कपड़ा का मतलब मार्जिन उसी को बोलते हैं इंग्लिश में। ठीक है, ओके, बात पक्की। तो टोटल निकालने के लिए क्या करोगे, देखो बाबू बहुत आसान है। टोटल अगर हमें निकालना है तो हमें सिलेंडर आकार वाला जो है उसका कर्व सरफेस एरिया निकाल लीजिए सी एस ए, और नीचे जो ये आपको दिख रहा है और ये ऊपर इसका निकाल लेंगे। लेकिन लेकिन क्या, लेकिन कुछ नहीं, चलो निकालो फटाफट, लिखो, एक ही बार में लगा दो बस हो जाएगा सिलेंडर वाला ही। सी एस ए, या फिर हिंदी में लिख लो पृष्ठीय क्षेत्रफल, हाँ? लैंप सेट का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, चलो लगाओ लगाओ लगाओ, हो गया, लिखो क्या होगा, two pi R H, two pi R H रख दीजिए, मान रख दीजिए टू, और पाई का मान बाईस बटा सात, ये लो आर, आर का मान कितना है रेडियस टेन, एच का मान थर्टी फाइव, सात पचे पैंतीस, ये हो जाएगा चौवालीस, ये हो जाएगा पचास, गुणा कर लो बाबू, पाँच चौका बीस, पाँच चौका बीस, दो बाईस सेंटीमीटर क्या स्क्वायर ना, क्यों भाई स्क्वायर तो आएगा क्योंकि ये क्षेत्रफल था कर्व सरफेस एरिया, यानी 2200 सेंटीमीटर स्क्वायर का कपड़ा लगेगा उस लैंप सेट को ढकने के लिए। आपका क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से आगे बढ़ते हैं, फटाफट जल्दी करिए।
बहुत जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला क्वेश्चन पे बढ़े आगे। बच्चों अगला क्वेश्चन देखिए, उसके पहले ये इंफॉर्मेशन बहुत ध्यान से देखिए। 25 जून 2022 से सभी बोर्ड परीक्षाओं की जो क्लासें हैं नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ, वो pvrstudy 3.0 चैनल पर चलेंगी। आपको दिख रहा है स्क्रीन पर ये नाम है चैनल 3.0 स्कूल, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी गई होगी, यूट्यूब पे सर्च करके भी आज ही सब्सक्राइब कर लेना, जिससे 25 तारीख से आपको pvrstudy इलाहाबाद पर क्लास ना मिले तो ये ना कहो कि नहीं चल रही, बंद हो गई। ठीक है, अब देखिए ये स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 11 आ चुका है, लेकिन इसको पढ़ने के लिए आपको है ये देखना है, क्या ये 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 आया, ये देखना है, ये क्या है आप कहोगे, बस इसी का काम है क्वेश्चन नंबर 11 में। क्वेश्चन पढ़ लीजिए फिर मैं इसके बारे में बताऊंगा। यही वो चीज है जिसके बारे में 11 में बात कर रहा है। क्वेश्चन पढ़ो और सुनो और समझो। कह रहा किसी विद्यालय के विद्यार्थियों से एक आधार वाले बेलनाकार कलमदानों को गत्ते से बनाने और सजाने की प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए कहा गया है। मतलब किसी विद्यालय के विद्यार्थी जो है उनमें एक आधार वाले बेलनाकार कलमदान का मतलब वही जो पेन रखने वाला है, समझ रहे हो, कलमदान का मतलब यही जो पेन रखने वाला आपको दिख रहा है, इसी को बनाने के लिए प्रतियोगिता में कह रहा है भाग लेने के लिए कहा गया है। कलमदान मतलब इसे इंग्लिश में कार्डबोर्ड बोलते हैं। हाँ, कार्डबोर्ड ही बोलते हैं ना इंग्लिश में, ठीक है। तो चलो आगे देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन में। कह रहा है प्रत्येक कलमदान को तीन सेंटीमीटर त्रिज्या, यानी इसकी जो रेडियस है थ्री सेंटीमीटर और हाइट टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का होना चाहिए था। विद्यालय को इसके प्रतियोगियों को गत्ता देना था। यदि इसमें कुल पैंतीस प्रतियोगी थे तो विद्यालय को कितना गत्ता खरीदना पड़ेगा? बताओ भाई, सिंपल है, लिख लो जो जो दिया है पहले, फटाफट लिखो, लिखो दिया है। देखो बच्चों इसमें ज्यादा कुछ तो दिया नहीं है, एरिया दिया है मीन्स रेडियस दिया है, और क्या दिया है, हाइट दिया है, दो चीज मैंने लिख लिया। आ, लाइट थोड़ा ज्यादा बंद करो एक। अब इसमें आपको समझना है, समझना है कि करना क्या है। देखो सिंपल है, सिंपल का है, कह रहा है कि कलमदान को बनाना है। एक बार ध्यान से फिर से देख लेना, आ, मैं आपको बता दे रहा हूं, देखो दिख रहा है ना। आ, कलमदान का मतलब साथियों मेरे पास में यहाँ पर कुछ है, मैं आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट रुको। देखिए बिल्कुल मैं वही ले आया जो आपको चाहिए था, है ना। इसमें क्या करना है बच्चों, ऐसे ऐसे पेन रखना है। वैसे तो इसमें वो पानी पिया है आनंद, इसलिए मैं इसमें पेन नहीं डालूंगा फिलहाल, लेकिन आप समझ लो ऐसे क्या करना है, इसको बनाना है, इसमें पेन रखनी है। ओके, मैं पेन पकड़ा हूं, इसमें टच नहीं कराया हूं, ये झूठा है। हाँ, तो अब करना क्या है सुनो, करना क्या है? इसको बनाना है तो नीचे बनेगा गत्ता लगेगा, बगल बगल लगेगा, ऊपर तो नहीं लगेगा ना। इसमें ढांकने वाली बात नहीं हो रही कि कलम रख के ढक्कन बंद करना है है ना? तो हमें क्या करना है, जो बेलनाकार भाग है इसका एरिया फाइंड करना है, और जो नीचे आधार है उसमें भी गत्ता लगेगा, उसका भी फाइंड करना है। तो नीचे क्या है, ये आधार वृत्ताकार है, गोला गोला है कि नहीं? बोलो, गोलाकार है कि अर्धगोला है, कैसे है बताओ मुझे जल्दी से। नीचे गोलाकार इतना गत्ता लगेगा तो गत्ता गोला के आकार में थोड़ी लगेगा, गत्ता लगेगा तो सीधा सीधा नीचे लगेगा ना, सीधा सीधा लग गया ढक गया, भाई ये गत्ता सीधा सीधा ऊपर लग गया ये ढक गया, तो वृत्ताकार ही लगेगा ना, एक प्रकार से वृत्त मानेंगे ना। तो आप लगाओगे इसमें बेलन वाला जो सूत्र होता है वो लगाओगे और एक वृत्त का क्षेत्रफल का लगा दोगे, बस हो गया फाइनल। लिखो एरिया ऑफ कार्डबोर्ड, या फिर हिंदी में लिख लीजिए कलमदान का कुल क्षेत्रफल बराबर, कलमदान का कुल क्षेत्रफल बराबर, इंग्लिश वाले लिखेंगे area of cardboard equal area of cylinder plus area of bottom, या फिर ब्रैकेट में लिख लेना एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है, समझ रहे हो ना। हिंदी वाले लिखेंगे कलमदान का क्षेत्रफल बराबर बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल प्लस कलमदान के निचले भाग का क्षेत्रफल, ब्रैकेट में लिखना, लिख लेना वृत्त का क्षेत्रफल, ठीक है, लिख लिए। चलो मान रख दो फटाफट। देखो बच्चों, बेलनाकार भाग का क्षेत्रफल यानी बेलन का मीन्स सिलेंडर का जो आप निकालोगे तो एक प्रकार से सी एस ए बोल सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, two pi R H of cylinder, और ये पाई आर स्क्वायर सर्कल वाला हो जाएगा, नीचे वाला। सारे मान पुट कर दीजिए, टू इंटू पाई, पाई का मान twenty two upon seven, R यानी रेडियस थ्री, और हाइट, हाइट कितना दिया था टेन पॉइंट फाइव ना, रख दो, plus twenty two upon seven into three का स्क्वायर, ओके। हल कर लीजिए, सात से इसे काट देंगे तो सात एक कम सात पॉइंट पाँच, वन पॉइंट फाइव आएगा। बोलो, हम्म, क्लियर। इनका गुणा करोगे बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस का तीन से गुणा करोगे तो तीन चौक बारह, तीन चौक बारह एक तेरह, सही जा रहा है ना, एक सौ बत्तीस ना, इंटू वन पॉइंट फाइव, और प्लस ये आपका हो जाएगा नौ हो जाएगा। हम्म, क्यों भाई, थ्री का स्क्वायर नौ हो जाएगा, नौ का इसमें गुणा करोगे एक सौ अट्ठानवे आएगा, one ninety eight upon seven. इनका गुणा कर लो, वन नाइनटी एट ये भी आएगा लगभग, करके देखो, पंद्रह दूना तीस, करके दिखा देता हूँ, देख लो, पंद्रह दूना तीस का जीरो हासिल आया तीन, पंद्रह तीन पैंतालीस, तीन अड़तालीस, हासिल चार, पंद्रह कम पंद्रह चार उन्नीस, एक अंक पर पॉइंट था बेटा, एक अंक पे पॉइंट लग गया, और प्लस ये आपका one nine eight upon seven. Comment के चक्कर में ना पड़ो, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो, मैं सबका कमेंट देख रहा हूँ, लेकिन तुम शांत रहो तब, क्लास के बाद में पूछना सब बताऊंगा। चलो डन। अब क्या करोगे, क्रॉस मल्टीपल कर लो, नीचे सात है बराबर बराबर है, ऊपर का देखो बराबर लग रहा है, नीचे बराबर नहीं है, हर बराबर कर लो, इतना तो हल कर लोगे ना कि नहीं, करके देखो पंद्रह सौ चौरासी आएगा। भाई भिन्न हल करना जानते हो ना, इसको हटा दो दशमलव के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं, अब तो जोड़ लोगे ना, पंद्रह सौ चौरासी बटा सात आएगा। फाइनल में इसको हम जोड़ के यहाँ लिख सकते हैं पंद्रह सौ चौरासी बटा सात, ये सेंटीमीटर का स्क्वायर, ये आ गया क्या, एक कलमदान का टोटल एरिया आ गया, यानी एक कलमदान के लिए पंद्रह सौ सतासी बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर गत्ता देना पड़ता। लेकिन वहां पर बात हो रही थी प्रतियोगी कितने थे भैया, एक एक ठोर एक एक लेंगे ना, प्रतियोगियों की संख्या हमें लगता है ज्यादा थी, पैंतीस वैतीस थी। फिर से देख लो पैंतीस प्रतियोगी थे, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव कंपटीटर थे ना इसमें, देख लो क्वेश्चन में है ना। तो क्या करेंगे, ये एक का आ गया, अब लिख लो पैंतीस के लिए, लिखो फटाफट लिखो, कहीं लिखो, चलो लिखो, इसको नोट कर लो फिर मैं मिटाऊं, स्क्रीनशॉट लो जल्दी, बहुत जल्दी करो, बहुत जल्दी करो, फास्ट नोट कर लो, बस हो गया। पैंतीस कलमदानों के लिए आवश्यक गत्ता थर्टी फाइव से इसको मल्टीपल कर दोगे, इसको काट दो, पांच आएगा, पांच से गुणा कर लो, पांच चौक बीस, पांच अठे चालीस, दो बयालीस, पचम पच्चीस, पच्चीस चार उनतीस, पांच एकम पांच दो सात। ओके, तो यहाँ लिख लो, ये आ गया क्या आंसर, सेंटीमीटर स्क्वायर में फाइनल आंसर हो गया। किसी को कोई डाउट बताओ, नहीं ना? इस तरह से आपका बच्चों थर्टीन पॉइंट टू खत्म हुआ। हमने आपको ग्यारह में से आठ क्वेश्चन करवा दिए, सिर्फ तीन क्वेश्चन होमवर्क दिया है, उनको कर लीजिएगा, नहीं आएगा कमेंट करिएगा। मैं सबका कमेंट देख रहा हूं, कमेंट के चक्कर में बिल्कुल परेशान ना रहे, लेकिन पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। क्लास खत्म होने के बाद आप नीचे कमेंट करोगे मैं सब बताऊंगा, लेकिन क्लास पहले खत्म हो जाने दो, पहले पढ़ाने दो। स्क्रीनशॉट ले लो, हो गया स्क्रीनशॉट, जल्दी करो फास्ट, वीडियो को रोक करके तुरंत स्क्रीनशॉट ले लिया करो, देर ना किया करो। एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको फिर से याद दिला दूं, पच्चीस तारीख से आपकी class 9th और टेंथ की बेटा इस चैनल पे चलेंगी, इसे जा करके आज ही तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, देर मत करिए, जिससे कि आप आराम से पढ़ पाएं, फिर ये ना कहें कि क्लास काहे नहीं चल रही। ठीक है, इसे कर लीजिएगा जा करके, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, या फिर PVRstudy three point zero school search कर सकते हो, मिल जाएगा। पंद्रह हजार बच्चे जुड़े हैं नाइन टेंथ के। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, दिल की गहराइयों से थैंक यू। अगला चैप्टर कल अगली क्लास में शाम को छह बजे pvrstudy इलाहाबाद चैनल पर और pvrstudy three point zero channel पर यह क्लास आप सुबह आठ बजे देख सकते हो।